जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, साल में केवल एक बार ये व्रत पड़ता है, यानी श्राद्ध पक्ष का जो प्रदोष व्रत है। इस बार देखिए सोम प्रदोष व्रत पड़ रहा है 4 अक्टूबर को। बहुत ही शुभ संयोग है। जिन भी बहनों के देखिए अभी तक कोई संतान नहीं है तो इस उपाय को आप अवश्य करें। देखना सभी बंधनों से आपको मुक्ति मिलेगी और आपको शीघ्र ही संतान सुख की प्राप्ति होगी। दोस्तों, वैसे तो आप किसी भी कार्य में अगर आपके रुकावट आ रही है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपको देखिए सोम प्रदोष व्रत के दिन प्रदोष काल में यानी सायकाल के समय ही 3 मिट्टी की हांडी लेनी है, उसमें दूध भर देना है, थोड़े से आपको काले तिल डाल देने हैं और साथ ही आपको उसमें कुसा घास डाल देनी है। अगर कुसा घास ना मिले तो आप, आपको हरी घास लेनी है और आपको तीनों वृक्ष के नीचे रख के आने हैं और 3 दीपक तैयार कर लें घी के या तिल के तेल से, और वहाँ पर आपको एक एक कुल्हड़ यानी जो आपने मिट्टी का बर्तन रखा है दूध का उसको रख देना है और आपको दीपक जला के अपनी जो भी परेशानी चल रही है संतान प्राप्ति में, पुत्र प्राप्ति में, उसके लिए प्रार्थना करें। तीनों ही पेड़ यानी पीपल के पेड़ के नीचे, वट वृक्ष के नीचे जिसे बरगद का पेड़ कहते हैं, और बेलपत्र का जो वृक्ष होता है उसके नीचे, इन तीनों के नीचे इस उपाय को करके आए। देखना निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति, पुत्र की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें और जिन भी बहनों के देखिए संतान नहीं है उनको शेयर अवश्य करें ताकि वो भी इस उपाय का लाभ उठा सकें।